नमस्कार, मैं हूं धर्मेंद्र और आप देख रहे हैं online news India. आज 17वीं लोकसभा के लिए पहले चरण के मतदान हो रहा है और देश के 20 राज्यों में 91 लोकसभा सीटों पर आज मतदान हो रहा है। और इस वक्त हम मौजूद हैं गौतम बुद्ध नगर लोकसभा सीट पर और ये मेरे साथ में कुछ ग्रामीण हैं और इन्होंने जो है वोट डाला है और किस मुद्दे को लेकर के वोट डाला है इन्हीं से बात करेंगे। बाबा, वोट डाल दिया आपने? अच्छा, तो किस मुद्दे को लेकर के वोट डाला है आपने? मुद्दा क्या रहा? आप जब वोट डालने के लिए गए तो क्या आपके दिमाग में
ये किसान का मुद्दा सारा जी।
पिटवाए, जेल भी भेजे,
क्या मुद्दा है किसानों का?
पिटवाए, जेल भेजे, पिटाई हुई, फसल नष्ट हुई, सारे काम हुए हैं जी।
हम्म हम्म हम्म
ना विधायक आया ना सांसद आया, कोई नहीं आया।
कोई नहीं आया।
हेलो, हाँ जी, हमारी फसल पूरी नष्ट हुई, ना सांसद आए ना विधायक आए, 14 दिन जेल काटी, फिर भी हम बॉन्ड पे छूटे।
हाँ हम्म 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 हम्म
86 आदमी ने।
चलिए, यहाँ बता दें आपको, यहाँ पर जो है bjp से डॉक्टर महेश शर्मा जो है केंद्रीय मंत्री, वो यहाँ से सांसद है। हाँ, आप बताइए, आपने वोट डाला, क्या क्या मुद्दा रहा आपके लिए?
किसानों का मुद्दा रहा जी।
किसानों का मुद्दा।
हाँ, किसाना।
क्या करते हैं आप?
और मैं एडवोकेट हूँ।
एडवोकेट हैं।
हाँ जी।
लोग तो कह रहे हैं कि देश में जो है इस वक्त राष्ट्रवाद का मुद्दा है और बड़े बड़े मुद्दे हैं, आपको क्यों किसानों का मुद्दा अहम लगता है?
हाँ जी, और कुछ नहीं है, राष्ट्रवाद नहीं है, यहाँ पे किसानों का मुद्दा है, युवाओं की बेरोजगारी का मुद्दा है।
हम्म हम्म
इस मुद्दे पे हमने वोट दिया।
हम्म आपने वोट डाला है?
जी।
बताइए, किस मुद्दे को लेकर के वोट डाला आपने?
किसानों के
किसानों के लिए। तो अभी भी गांवों में जो है वो किसानों का मुद्दा अहम है गांव में है?
हमारी फसल गई। बिल्कुल जी, बिल्कुल जी।
आपका क्या नाम है?
धीरज नेताजी।
धीरज नेताजी। तो नेताजी हैं आप?
जी।
तो नेताजी बताइए कि किस मुद्दे को लेकर के आपने जो है वोट डाला है?
हमने साहब, हमारा गांव जो है 26, 27, 28 अक्टूबर को यह खड़ी फसल है, राष्ट्रीय संपत्ति को उजाड़ा गया।
हम्म
जब उसे हम किसान, मजदूर, महिला, बच्चे अपनी फसल बचाने गए, उन पर बर्बरता से महेश शर्मा और तेजपाल नागर दोनों ने मिलकर शासन प्रशासन से लठ बजवाया, हाथ पैर तोड़ दिए उनके और उन्हें जेल में ठूसने का काम किया। और दिवाली हमारे गांव में नहीं मनी और रात को जो है बॉन्ड भर के लोग सब, हमारे जो बहुत सारे लोग हैं गांव के, भूतपूर्व प्रधान, वर्तमान बीडीसी, जो किसान के बुजुर्ग 90-90 साल के लोग, उन्होंने मारे पीटे, जेल भेजे। हमारे यहाँ वो ही मुद्दा है और हमारे यहाँ तो क्लियर सी बात है। हमारे यहाँ अगर कोई दुनिया में नहीं कह रहा हो, हमें और तो नहीं पता कौन चोर है नहीं है, लेकिन महेश शर्मा को गली गली में शोर है और महेश शर्मा चोर है।
चलिए ठीक है। हाँ, आप बताइए, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम जगवंश नागर है।
जगवेश नागर है।
जगवंश नागर।
अच्छा, तो बताइए कितनी वोट है आपके गांव में?
हमारे यहाँ 4100 कुछ वोट है।
अभी कितनी पोल हो गई है?
हमारे यहाँ 2300 पोलिंग हो गया,
50% के आसपास जो है।
यहाँ 2300 2400 लगभग हो गया,
अच्छा, आपने डाल दिया वोट?
डाल दिया।
आपका क्या मुद्दा है वोट डाला?
हमारा भी यही मुद्दा है किसानों का।
हाँ।
हमारे किसानों के साथ बहुत बदतमीजी की गई और किस जेल में भेजे गए।
हम्म हम्म
हमारे गांव की दिवाली भी नहीं मनी और एमपी और ये विधायक दोनों ने हमारे साथ बहुत बेसलूकी किया है और हमारे साथ रहे, जबकि हमारे गांव ने बहुत अच्छी वोटों जिताया और महेश शर्मा ने गोद लिया हुआ भी है।
हम्म
एक ईंट भी नहीं लगी अभी तक हमारे गांव में।
ये गांव गोद लिया हुआ गांव आपका?
हमको गोली दी गई है और एक बस गोद ले लिया और बस कचौड़ा गांव बहुत अच्छा हो गया। हमारे गांव में एक ईंट महेश शर्मा की या तेजपाल की कोई नहीं लगी है और हम जो है इसलिए दुखी है, हमारे किसानों के साथ बहुत किया गया है और हमारी फसल को उजाड़ गया है और हमें कोई वो नहीं मिला इंसाफ।
आप बताइए, आपका क्या नाम है?
मेरा नाम कुलदीप नागर है।
कुलदीप जी, तो बताइए कुलदीप जी, आपने वोट डाला, क्या मुद्दा रहा आपके जहन में?
वो किसानों का मुद्दा रहा साहब। ये राष्ट्रवादी विचारधारा की बात करते हैं, जब कोई पद देना पड़ता है इस अपनी सरकार में, जब क्यों जातिवाद देखते हैं। गौतम बुद्ध नगर एक बाहुल्य क्षेत्र है, गुजरों की सबसे ज्यादा वोट है, तो गुजरों की अपेक्षा करके और अनदेखी करके इस ब्राह्मण को उन्होंने वोट दिया है, क्यों दिया है? राष्ट्रवादी की तुम बात करते हो तो जब जाति के आधार पर टिकट दो ना।
आप बताइए, आपके लिए क्या मुद्दा अहम है?
प्रमुख रूप से हमारे गांव में किसानों का मुद्दा ही अहम है।
चलिए, आपके गांव में आप कह रहे हैं कि किसानों का मुद्दा अहम है, आसपास के क्षेत्र में अगर बात करें तो आपका जो आना जाना होगा उधर उधर क्या मुद्दा अहम बताते हैं?
मैं समझता हूँ दिल्ली और पूरे एनसीआर में ज़मीनों के मुद्दे से ऊपर कोई मुद्दा है ही नहीं। यह किसानों के मुद्दे पूरे एनसीआर में हावी हैं और यहाँ पे जो सरकारें जो भी आती हैं वो वायदे करते हैं किसानों के साथ देने का, लेकिन किसानों के साथ सबसे ज़्यादा बर्बरता और उनके साथ वायदा खिलाफी कर सरकार ने किया। और इस सरकार ने तो ऐसा कमाल किया कि जो किसानों ने ज़मीन बेची नहीं है उस पर भी बिल्डर का कब्जा करा दिया, किसानों पर लाठीचार्ज करा दिया, उनको जेल में ठूस दिया, खड़ी हुई पकी हुई फसल को जोत के मिट्टी में बराबर कर दिया। इससे ज़्यादा बर्बरता पूरे देश में आपको देखने में नहीं मिलेगी। दिल्ली की नाक के नीचे इससे बुरा कांड आपको कहीं मिलेगा नहीं। ऐसा काम करने वाली सरकार को निश्चित रूप से एक घंटे भी हम देखना नहीं चाहते और यहाँ से इनको भगा के छोड़ेंगे।
लगातार चुनाव होते हैं तो ईवीएम का मुद्दा भी उठता है कि ईवीएम काम कर रही है नहीं कर रही है। आपके गांव में सही सही काम कर रही है ईवीएम?
ईवीएम नहीं करे, हमारा एक बूथ कम कर रहा है।
हाँ बताइए बाबा।
110 में हमारे बैठे ग्रामीण वोट डालने गए, वोट डालने नहीं दिया। वो विचारधारा।
हाँ जी बताइए।
ये 110 में मैं हमारा यहाँ से करीबन 3 किलोमीटर है जो बूथ यहाँ लगा हुआ, 3-4 किलोमीटर का फर्क है। उसमें जो 110 नंबर में पीठासीन अधिकारी है वो बिल्कुल ही, अगर किसी के नाम में मिस्टेक होगी तो आधार भी ठीक है, वो भी सब, तो उसे बाहर निकालता। जरा से फोटो में कोई धुंधलापन आएगा उसमें निकाले में तो ये है ना मेरे, ये उसकी भी जरूरत नहीं है, आईडी की भी नहीं।
आपकी वोट डली है कि नहीं डली है?
मेरी डलगी, मेरे जो परिवार के लोग हैं, अब मेरे फोटो मैच कर रहा, उसके बावजूद भी आईडी मांगते हैं। किस लिए मांगते हैं भाई? आईडी तो हमारी मेन ये है ना, और वो जाति कर रहा, कहने पे बार बार मैं कहा हम तेरी कंप्लेंट करें, क्योंकि जहाँ का वहाँ कर लो कंप्लेंट, क्या करोगे? मैं यहाँ अधिकारी नियुक्त करके भेजा हूँ, मैं ऐसी एक तरफा छत्री राज चलाऊंगा।
आपको भी लग रहा है ईवीएम की जो है कुछ दिक्कतें हैं?
हाँ जी, हाँ जी, हाँ
हाँ
ईवीएम जानबूझकर सिलौटी हुई है।
जी, पूरी जी,
हाँ?
जानबूझ के ईवीएम स्लो की हुई है हमारे यहाँ 3 बूथों पर। केवल एक बूथ पे ईवीएम ठीक चल रही है, वहाँ 800 वोट पड़ गई, बाकी 3 बूथों पे 550 से ऊपर वोट नहीं पड़े। लाइनें सुबह से लगी खड़ी हैं, जानबूझ के ईवीएम को स्लो कर दिया गया।
हाँ,
वापिस चले गए लोग, वापिस चले गए, महिलाएं बुजुर्ग वापिस चले गए।
हाँ, महिलाएं बुजुर्ग वापस गए हैं।
महिलाएं कितनी संख्या में जो है वोट डालने के लिए आ रही हैं?
महिला बहुत बहुत ज्यादा संख्या में वोट डालने के लिए आ रही हैं।
हाँ बाबा, आप बताइए, वोट डालने के लिए गए थे, क्या मुद्दा अहम था आपके लिए?
किसान का।
किसानों का। आप भी किसान हैं?
अब भी लाठी ऊपर पड़ी है, अब भी लाठी ऊपर पड़ी है तो पुलिस ने
हाँ, अच्छा, हाँ,
वहाँ से भगाए।
कहाँ से, क्या था बताइए?
हाँ, वो जमीन का ही अपनी मूंजी काट रहा, मूंजी जोत दी उन्होंने।
आप बताइए बाबा, आपके यहाँ पर आप जो तकरीबन जो बातें कह रहे हैं वो कह रहे हैं कि किसानों का मुद्दा अहम है, ये सब बातें हो रही है।
यहाँ किसानों का भी मुद्दा है, युवाओं का भी मुद्दा है, युवाओं का बेरोजगारी का मुद्दा है, युवाओं का बेरोजगारी का मुद्दा है।
युवाओं का क्या मुद्दा है? लेकिन हम्म
यहाँ कोई भी जो ना हॉस्पिटल है, ना यहाँ ढोर पशु पालते हैं लोग, उनके लिए जो हॉस्पिटल नहीं है, इतने बड़े उसमें कॉलेज नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
लड़कियां जो 25 किलोमीटर दूर जो कस्बों में शहरों में जा रही हैं, गाजियाबाद में और इधर उधर जो, तो ये काफ़ी मुद्दे हैं।
हम्म हम्म
और 5 साल इसको जो ये शासन हो गया, ये खाली से
हम्म लेकिन बातें हो रही है तमाम, जो टीवी डिबेट देखते हैं और जो बातें होती है तो उसमें कहते हैं कि राष्ट्रवाद का मुद्दा है, स्ट्राइक वगैरह का मुद्दा है।
ये राष्ट्रवाद का क्या राष्ट्रवाद का कर रहे हैं ये तो रुको, ये राष्ट्रवाद का कर ही नहीं रहे।
आशीर्वाद का नहीं है जी। यहाँ
हम्म
ये तो एक तरफा छत्र, एक छत्र राज चलाने का जो इनका एक झूठ बोलने का, सांग करने का जो इनका जो मुद्दा है,
ये सांसद महेश शर्मा का मुद्दा है और का नहीं है, मोदी का नहीं है ये।
हम्म हम्म
ये मुद्दे नहीं है। ये तो जो है खाली झूठ बोलने की मशीन इनको मिल गई है, झूठ बोलना और पब्लिक को जो बरगलाना, बस ये इनके पास में मुद्दे हैं और कोई मुद्दा नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
ये दुनिया भर के झूठे निकम्मे।
तो चलिए, पहले चरण का जो मतदान है वो अब लगभग लगभग जो है संपन्न होने को है और लगातार हम जमीनी स्तर पर जो है लोगों से मिल रहे हैं और उनके मुद्दे क्या है ये जानने की कोशिश कर रहे हैं। गांव में, देहात में अभी भी जो है किसानों के मुद्दे हैं, युवाओं के मुद्दे हैं, रोजगार को लेकर के लोग चर्चा कर रहे हैं और उनकी फसलों के दाम को लेकर के चर्चा कर रहे हैं। जिस तरह से टीवी डिबेट में अभी आप देख रहे हैं राष्ट्रवाद और इन तमाम मुद्दों के लिए जिक्र हो रहा है, गाँव में वो मुद्दे हमें नाराज दिखे। इस खबर को लेकर के आपकी क्या राय है, नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें और online news India को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
अगर आपको यह खबर अच्छी लगी तो इस खबर को शेयर करें, इस खबर पर अपनी राय जरूर दें। online news india की सभी खबरें अपने मोबाइल फोन पर सबसे पहले देखने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।